और इसके बाद अब मैं आमंत्रित करता हूँ प्रोफेसर संदीप कुमार सिंह जी को। आपके बारे में मैं थोड़ा सा परिचय बता दूँ। मटेरियल एंड सरफेस थ्योरी में एक अनुभवी वैज्ञानिक हैं आप। एंटवर्प विश्वविद्यालय बेल्जियम से आपने कंडेंस्ड मैटर फिजिक्स में पीएचडी किया और प्रोफेसर विजिटिंग रिसर्चर भौतिक विभाग Chalmers University of Technology Gothenburg Sweden में, आईआईटी मद्रास चेन्नई से एमटेक, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय से भौतिकी में एमएससी, वर्तमान में अलीगढ़ यूपी में एक शैक्षणिक संस्थान में निदेशक के पद पर नियुक्त हैं। इस प्रकार से वैज्ञानिक प्रतिभा के अत्यंत धनी डॉक्टर संदीप कुमार सिंह जी को मैं आमंत्रित करता हूँ। आप आए, करतल ध्वनि के साथ उनका स्वागत करेंगे। डॉक्टर संदीप।
मंच पर विराजमान स्वामी, ये खुल गया भाई, अग्निवर्त जी, प्रोफेसर साहब, और आदरणीय संत समाज और आदरणीय जज साहब और भाइयों बहनों को मेरा प्रणाम। तो जो टाइटल है इस टॉक का कि my journey with modern physics and Vedic physics, actually जो ज़्यादातर ऑडियंस है, जो यंग स्टूडेंट्स हैं, तो वो मॉडर्न फिजिक्स ही पढ़ रहे हैं, चाहे वो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हों या साइंस के स्टूडेंट हों। तो मतलब मॉडर्न फिजिक्स से कैसे थोड़ा वैदिक फिजिक्स में ट्रांजिशन करें हम, या वैदिक फिजिक्स में क्या है, तो मैं थोड़ा अपनी कहानी सुनाऊँगा ताकि आप भी थोड़ा कोरिलेट कर पाएँगे, उसे थोड़ा सा संबंध रख पाएँगे, क्या थोड़ा सा आपको अपनी कहानी भी लगेगी ये। तो पहले मैं एक फिजिक्स में साइंटिस्ट बनना चाह रहा था, तो मैंने इसके लिए बीएससी एमएससी पहले अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से की। देखिए क्या होता है कि इंडिया में बहुत ही ज़्यादा थ्योरी बेस्ड पढ़ाई है, तो फिर लगा कि जब ये ज्ञान इतना ले लिया, न्यूटन इक्वेशन ले ली, श्रोडिंजर इक्वेशन ले ली, क्वांटम मैकेनिक्स पढ़ ली, देखिए ज्ञान को जब प्रैक्टिकल फॉर्म में या कोई प्रोडक्ट नहीं बना पा रहे हम तो वो वेस्ट है। नॉलेज को ऐसे ट्रांसफ़र करना होगा हमें। तो फिर मैंने एम टेक आई I T Madras में ज्वाइन किया, इंडस्ट्रियल मैथमेटिक्स और साइंटिफिक कंप्यूटिंग में। तो इससे क्या हो गया, हमें लगा कि जो भी हम सोच रहे हैं, ऐसे अब हम सोचते हैं ना सोसाइटी में कि वाटर प्यूरिफिकेशन होना चाहिए, कि वो बहुत गंदा वाटर आ रहा है, या हार्ड वाटर की प्रॉब्लम है कहीं राजस्थान में, या समुद्र के पानी को पीने योग्य कैसे बनाएँ, या सोलर, अच्छे सोलर सेल कैसे बनाएँ, बायोडिग्रेडेबल सोलर सेल कैसे बनाएँ, या बहुत सारी प्रॉब्लम है। तो खाली कंसेप्ट पढ़ने से कुछ नहीं होगा, हमें एक टीम वर्क और एक प्रोडक्ट डिजाइन करना होगा। तो एक आईआईटी मुझे लगा कि एक अच्छा इंस्टीट्यूट है, आईआईटी में जाके मैं कुछ सीखता हूँ टेक्नोलॉजी के बारे में भी।
और फिर मैं बेल्जियम पीएचडी करने चला गया। बेल्जियम ये जर्मनी और फ्रांस के बीच में छोटा सा कंट्री है। और वहाँ मैंने कंडेंस मैटर फिजिक्स में ज्वाइन किया। वहाँ पे एक ग्राफीन एक नया मटेरियल डिस्कवर्ड हुआ है अभी 2004 में, और इतना वंडरफुल मटेरियल है कि ये स्टील से ज़्यादा पावरफुल है और वाटर को प्योरीफाई करने के लिए भी यूज होता है, और ये अनब्रेकेबल इलेक्ट्रॉनिक्स में भी यूज होता है कि आपका मोबाइल फ़ोन टूट जाते हैं गिर के, लेकिन ये टूटेगा नहीं। और 2010 में ही इसमें नोबेल प्राइज़ मिल गया है प्रोफेसर गेम और प्रोफेसर नोवोसेलोव, जो कि मेरे प्रमोटर थे, मेरे गाइड थे, उनके बहुत अच्छे फ्रेंड भी हैं। तो साथ में मैंने जो अभी हमने एक, मैं काम भी कर रहा हूँ प्रोफेसर नोवोसेलोव के साथ, जो कि ये कोने वाले प्रोफेसर हैं। तो अभी हमने एक रिसर्च पेपर भी 2017 में इनके साथ मिलके पब्लिश किया है, जो बहुत ही हाई इम्पैक्ट फैक्टर पेपर है। फिर हम मैंने ये तभी चल रहा था कि मॉडर्न फिजिक्स में मैं बहुत कुछ कर रहा हूँ, बहुत ही खुश हूँ, ये कर दिया वो कर दिया। फिर मैंने, और साइंटिस्ट का क्या होता है कि अपना एक एरिया ना रख के हमें थोड़ा सा अपना वाइड एरिया भी करना चाहिए कि दूसरे एरिया भी एक्सप्लोर करने चाहिए। तो फिर मैंने अपना एज ए साइंटिस्ट मैंने स्वीडन थोड़ा मूव किया मैं, ये नॉर्डिक कंट्री है जो डेनमार्क और फिनलैंड के पास है, और वहाँ पे ये बायोइलेक्ट्रॉनिक्स लैब है। बायोइलेक्ट्रॉनिक्स क्या करता है कि ये ह्यूमन और कंप्यूटर का इंटरेक्शन है कि जैसे किसी की बचपन से ही आँखें नहीं हैं, आँखों में रोशनी नहीं है, तो हम लोग बायोनिक आइज बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि जैसे आँखों में कैमरा लगा लें और जहाँ से दिमाग में जहाँ से आई कंट्रोल होती है तो वो कनेक्शन कर दें बायोनिक से, तो वो ऐसे ही देखने लगे। या किसी के हाथ जल गया तो अब माइंड से ये ये हाथ जल गया इधर, तो ये हाथ काम नहीं कर रहा because our nerve system destroyed, मतलब नर्व सिस्टम टूट गया। तो हम इलेक्ट्रॉनिक स्किन बना रहे हैं कि कैसे भी उस पर लगा दिया जाए और then hand will will work properly. तो ये बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। तो मैं भी एक ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व था जो कि हम प्लांट में इलेक्ट्रॉनिक्स लगा रहे थे कि एक हमने सॉल्यूशन लिया, उसमें पॉलीमर केमिस्ट्री डाला और प्लांट को खड़ा कर दिया, और प्लांट वो उसमें इलेक्ट्रॉनिक्स अंदर सर्किट बन गए प्लांट के। वो पानी ऐसे ऊपर चढ़ता है प्लांट के अंदर, ऐसे ही सर्किट में इलेक्ट्रॉनिक्स एक, एक केमिस्ट्री है, पॉलीमर भी अंदर चढ़ा और उसने सर्किट बना लिया। तो ये पहली बार हमने जब करंट पास किया तो ये प्लांट मरा नहीं। मतलब पहले क्या होता था कि प्लांट्स इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिसिटी को वो नहीं कर पाता था, टॉलरेट नहीं कर पाता, झेल नहीं पाता था, इसे हिंदी में कहेंगे। तो इसमें क्या था, पहली बार हिस्ट्री में प्लांट ने अपने आप को ऐसे एडजस्ट कर लिया कि वो सर्वाइव कर गया। तो ये बहुत ही बड़ा न्यूज़ था दुनिया में, और न्यूयॉर्क टाइम्स और अमेरिका के बहुत बड़े बड़े न्यूज़पेपर में ये पब्लिश हुआ। इसमें मेरा रोल ये था कि मैं सुपर कंप्यूटर एक्सपर्ट हूँ, तो ये जो मॉडलिंग, जो मैथमेटिकल मॉडलिंग और ये सब किया वो मैंने किया।
तो ये बहुत बड़ा न्यूज़ था, हम बहुत ही खुश थे कि क्यों कर रहे हैं हम, क्योंकि प्लांट सबसे लीस्ट या सबसे कम हमने रिसर्च किया प्लांट्स के ऊपर, ह्यूमंस और ऐसे ज़्यादा क्यों, लेकिन प्लांट्स ही हमारे सारे फूड सारे प्लांट दे रहे हैं। तो फिजियोलॉजी को अंडरस्टैंड करने के लिए, फिजियोलॉजी, फिजियोलॉजी का मतलब है कैसे वो सोचते हैं, कैसे बात करते हैं, कैसे उन्हें प्यास लगती है, क्या है मतलब इनका, इनका, इनका भी एक लाइफ है, एक अलग ही विचित्र दुनिया है इनकी। तो बड़ा अच्छा हुआ कि भाई हमने बहुत ही अच्छा कर दिया। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा अब थोड़ा प्रॉब्लम स्टार्ट हुई कि ये बिजनेस में कन्वर्ट हो गया कि जो वेस्टर्न साइंटिस्ट है कि तभी हमें 600 मिलियन यूरो का जो वुड इंडस्ट्री है स्वीडन में, तो उन्होंने ये प्रोजेक्ट दे दिए। उन्हें अब ये बिजनेसमैन आगे अपना दिमाग लगाने के प्लांट में हम कुछ करंट पास करें, इनके साथ खिलवाड़ करें, या हमने भी ऐसे ही बेचा एक इंडस्ट्री ने, ये, ये लैब ने भी कि कभी-कभी ऐसे बारिश हो रही है, फूल आपके फूल के प्लांट्स हैं तो आप काटना नहीं चाह रहे कि मार्केट में जाएंगे नहीं, तो आपने थोड़ा करंट लगाया, उसे, उसे खिलने से बचा लिया। अगले दिन धूप निकल रही है, देन आपने थोड़ा करंट लगाया तो वो खिल गए और आपने काट के उन्हें मार्केट में बेचा है। तो थोड़ा ये इनका कंसेप्ट है, तो लेकिन ये डेंजरस उसमें जा रहा है। मुझे लगता है इंटरनली कि ये सही नहीं है, इतना खिलवाड़ नेचर के साथ। और दूसरी भी चीज़ कि जो रूट्स होती है पेड़ों की, ये बहुत ही ज़्यादा बायोलॉजिकल केमिकल सेंसर है, वो नमी को देख लेती है, उसकी तरफ बढ़ती है। लेकिन अब इस टेक्नोलॉजी का ये लोग केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन के सेंसर टेक्नोलॉजी में यूज करना चाह रहे हैं, या वो कंपनियां भी बहुत आ रही थी उनके पास। और तीसरे जो मार्स और मून मिशन चल रहा है कि वहाँ पे बस्ती बसा देंगे हम, तो ये कह रहे हैं कि ये ट्रीज हमें दे दो, ये टेक्नोलॉजी, ताकि हम वो फूड भी दे दें हमें और इलेक्ट्रिसिटी भी हम उनसे ले लें, वो सोलर सेल की तरह काम करें। अब ये बिजनेस क्यों आ रहा है इसमें? क्योंकि थोड़ा सा अब आज के जो मॉडर्न साइंटिस्ट हैं उनकी सोच में थोड़ा सा बदलाव हुआ है कि वो अब हमारे ऋषि मुनियों की तरह नहीं है कि जो जगत का भला करने वाली साइंस है वही हम करेंगे। आजकल के साइंटिस्ट ये सोचते हैं कि ये हमारी जॉब है, मतलब कि हम, हम साइंस करेंगे और बिजनेसमैन कैसे इसका यूज कर रहे हैं हमें कोई लेना देना नहीं है, हमारी जॉब पक्की हो गई है, पैसा मिलना हमारी फैमिली है। और दूसरा मैं कह रहा हूँ कि जब हमारे ये सक्सेसफुल हो गया, हमने पेपर पब्लिश कर दिया, पूरे दुनिया में वाई वाई हुई, तो हम पार्टी में डूब गए, अल्कोहल चल रहा है, मीट चल रहा है ये। तो स्वामी जी ने एक बात कही कि ये पुरुषार्थ हम वेस्टर्न साइंटिस्ट और साइंटिस्ट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, दिन रात लैब में लगे हुए हैं, लेकिन सात्विक भोजन या सात्विक चीज़ें ना होने की वजह से इसके जो डेंजरस परिणाम आ रहे हैं वो प्रॉब्लम है कि वो इसका नेगेटिव कंसिक्वेंस या नेगेटिव जो रिजल्ट है वो नहीं सोच पा रहे हैं कि कौन सी टेक्नोलॉजी समाज के लिए बाद में बुरी होगी। अब पता नहीं पेड़ों में इलेक्ट्रिसिटी का क्या करें ये कंपनी, बिग कंपनी, लेकिन उन्होंने कह दिया हम तो साइंस कर रहे हैं, बस हमें कोई लेना देना नहीं है, हमने तो ये बना के दे दिया तुम्हें। तो ये, ये जो साइंस से बिजनेस की तरफ जो बढ़ रही है चीज़ें, जो या बड़ी-बड़ी कंपनियों की मोनोपोली है, वो साइंस को खरीद लिया है उन लोगों ने, तो ये थोड़ा प्रॉब्लम है।
और आ, ये भी है कि जो टेक्नोलॉजी हम कह रहे हैं ये टेक्नोलॉजी आने से हमारी लाइफ स्टाइल सुधर जाएगी, लेकिन बहुत टेक्नोलॉजी एडवांस भी हो गई अब हमारी, लेकिन तब भी क्लाइमेट चेंज या दूसरा पोल्यूशन बढ़ता ही जा रहा है और मेंटल डिसऑर्डर बहुत बढ़ रहा है। लोग बहुत ही एंग्री हैं, मतलब रोड पे जा रहे हैं, थोड़ा सा कहीं लग जाए तुरंत गोली तुम्हारी छाती में उतारने को राजी है, इतना गुस्सा आ गया, हो भी जाता है। मतलब ये मतलब जो पहले जो प्यार था, ये कामनेस है ना, एकदम शांत दिमाग, और वो खत्म होता जा रहा है, अग्रेसिव हो रहे हैं। नॉट ओनली ह्यूमंस, मतलब एनिमल्स, मंकी भी हो रहे हैं अग्रेसिव, कुत्ते भी हो रहे हैं, सारे अग्रेसिव हो रहे हैं। थोड़ा मेंटल डिसऑर्डर बहुत बढ़ रहा है। तो ये तो एक कहानी हुई कि क्या मतलब मॉडर्न साइंस में थोड़ी प्रॉब्लम क्या है। दूसरा एक और कहानी है कि मैं फिर Chalmers university of technology Sweden में मैं मूव किया। एक और मैंने कहा कि चलो एक और एरिया में रिसर्च करते हैं। तो सोलर एनर्जी आज के ज़माने में बहुत ही वो है कि बहुत चल रहा है। पहले कॉस्ट बहुत हाई थी, अब कॉस्ट बहुत लो हो गई है और घर घर में हम सोलर लगा दें। लेकिन इसका भी थोड़ा प्रॉब्लम है कि ये ई वेस्ट जनरेट करती है। तो हम सोचा कि अब ऑर्गेनिक इलेक्ट्रॉनिक्स से बायोडिग्रेडेबल सोलर पैनल बनाएं। तो उसमें भी ये प्रॉब्लम आ रहा है कि वो एक दिन ही सोलर पैनल चलता है, लेकिन कम से कम ऐसे सिलिकॉन वाले जो आपके पैनल हैं वो 25 साल की गारंटी है, लेकिन उसमें ऑर्गेनिक इलेक्ट्रॉनिक्स ऑर्गेनिक जो हैं वो खाली एक दिन या दो दिन स्टेबिलिटी है उनकी। तो वहाँ एक प्रॉब्लम आ रही है, तो वो मार्केट में नहीं आ पा रहे। लेकिन ये प्रॉब्लम सोलर सेल का ये है कि आप दिन में तो आप बिजली चला लेंगे, और कभी लेकिन दिन में ही कभी बारिश आ गई, धूप चली गई, और फिर वो वोल्टेज ड्रॉप होता है कि वोल्टेज एक जैसा वोल्टेज नहीं है, दोपहर में तेज़ धूप है, सुबह धूप नहीं है, या रात में तो बिल्कुल ही। तो उसको बैटरी, अच्छी अच्छी बैटरी बनानी होगी हमें, या ताकि रात में भी हमें काम में आ सके। तो ये हमने एक नया मॉलिक्यूल बनाया, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल। ये क्या होता है कि ये धूप में जैसे रखते हैं तो ये सन को एनर्जी को एब्जॉर्ब कर ले, ग्रहण करके दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, और फिर रात में इसे थोड़ा हीट कर दें तो सारी एनर्जी को रिलीज कर देता है ये, तो ये वापस अपनी फॉर्म में वापस आ जाता है। तो ये टेन थाउजेंड टाइम्स, दस हज़ार बार ऐसे हम यूज कर सकते हैं। लेकिन इसका प्रॉब्लम क्या हो रहा था कि ये ऑटोमेटिक पहले एक दो मिनट में वापस आ जाता था, हमने धूप में रखा, दूसरे उसमें चेंज हुआ, फिर एक दो मिनट बाद वापस आ गया। तो हमने थोड़ा सा मॉडिफाई किया और हमने इसको सत्रह साल पे ले गए कि सत्रह साल तक ये वापस नहीं लौटेगा। मतलब टेक्नोलॉजी के लिए तो कम से कम बारह घंटे तो चाहिए कि धूप आप दिन में बारह घंटे रख रहे हो, लेकिन रात में काम आने के लिए से बारह घंटे तो मतलब नहीं आना चाहिए वापस। लेकिन हमने इसमें थोड़ा मॉडिफाई किया कंप्यूटेशनली और ये सत्रह साल उन्होंने बना लिया। और ये भी बहुत अमेरिका की दुनिया की बहुत बड़ी न्यूज़ है। तो मेरे प्रोफेसर ने ये पेटेंट भी ले लिया और ये दस साल में हम प्रोडक्ट भी मिल जाएगा मार्केट में हमें। और ये इसके रिलेटेड पेपर भी हैं, मैं सारे रेफरेंस इसलिए दे रहा हूँ कि कोई जालसाजी नहीं है ये। ओके, अब लेकिन ये प्रॉब्लम क्या होती है, जो कि बहुत ही ऐसे लोग कहते हैं कि अच्छे सोलर सेल क्यों नहीं बन रही, अच्छी बैटरी क्यों नहीं बन रही, लिथियम आयन की दूसरी क्यों नहीं आ रही मार्केट में। इन सारी चीज़ों में एक प्रॉब्लम होती है, चार पाँच फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। एक चीज़ आप सुधारते हैं तो दूसरी चीज़ बिगड़ जाती है, दूसरी सुधारते हैं तो तीसरी बिगड़ जाती है। तो ये ऑप्टिक एक ऐसी डिवाइस बनाएँ जो सारी चीज़ सुधरी हो, ये बहुत ही सर्च करना मुश्किल है। तो हम क्या करते हैं, ट्रायल और एरर, ये कर दिया तो ये हो गया, ये कर दिया तो ये सब ये सुधारा तो ये बिगड़ गया। तो ये पंद्रह साल से ये प्रोजेक्ट चल रहा है और अब हम कुछ नतीजे पर पहुँच पाए, लेकिन अभी भी ट्रायल एंड एरर ही चल रहा है। तो लेकिन प्रॉब्लम क्या हो रही है कि बेसिक मैकेनिज्म आज तक किसी को नहीं पता कि ये काम कैसे कर रहा है। अब ये कह रहे हैं कि कुछ लोग कह रहे हैं कि अब ये क्वांटम सिस्टम है, अब क्लासिकल सुपर कंप्यूटर जगह क्वांटम कंप्यूटर जब आ जाएँगे तब ये प्रॉब्लम चुटके में सॉल्व कर देंगे। लेकिन अब अभी क्वांटम कंप्यूटर बने ही नहीं है, वो बीस तीस साल और वेट करो। तो मैं थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट हो गया कि अरे ये तो बढ़ता ही जा रहा है टाइम इनका, और ये हम जो सॉल्यूशन ढूंढ रहे थे अच्छे सोलर सेल बन जाए, अच्छी बैटरी बन जाए, फिर ये डिले हो गया। ये उसी तरह से हो गया जैसे कैंसर और एड्स का होता है ना इलाज, कि उन्नीस सौ अस्सी से चल रहा है कि दस साल में इलाज मिल जाएगा एड्स का, फिर अगले दस साल बढ़ता जा रहा बढ़ता जा रहा। आज भी आप साइंटिस्ट से पूछो तो फिर अगले दस साल में इलाज मिल जाएगा पक्का। तो ये डिले होती जा रही हैं चीज़ें, और आपको एक स्मार्ट बैटरी या सोलर सेल नहीं मिल पा रहे। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि मैकेनिज्म पता नहीं अंदर चल क्या रहा है। तो ये तो मैंने सोचा कि मेरा तो इंडिया से हूँ तो मेरा फेथ थोड़ा वेदास में है कि वेदास में बहुत साइंस छुपी हुई है, और एज ए साइंटिस्ट सबको मतलब ऐसा नहीं कि हम वेस्टर्न कल्चर से बाइस्ड हो गए, हम बिल्कुल नहीं सुनेंगे इंडियन कल्चर को, ऐसा नहीं। आइडियाज़, कोई भी आइडियाज़ चेंज कर सकता है आपके लाइफ और साइंस को, इसलिए सबके आइडिया सुनने चाहिए। हमें एकदम इंडिपेंडेंट रहना चाहिए, बाइस्ड नहीं होना चाहिए कि ये ख़राब है ये गलत है। तो मैंने एक वैदिक फिजिक्स पे सर्च कर रहा था, मुझे पता था स्वामी विवेकानंद और टेस्ला मिलते रहते थे, ऐसा कुछ ऐसे स्टोरी है। तो मैंने भी जो यूट्यूब पे सुन लूँ, देखूँ कोई वैदिक फिजिक्स में किसी ने डाला, लेकिन सौभाग्य से स्वामी जी का चैनल ही वैदिक फिजिक्स के नाम से है। तो मैंने कहा चलो स्वामी जी को ही सुन लेते हैं, चलो एक घंटे। लेकिन जब मैंने इनका पहला लेक्चर सुना तो जो क्लैरिटी ऑफ थॉट्स था, मुझे स्वामी विवेकानंद और स्वामी दयानंद सरस्वती के बाद पहली बार लगा कि हाँ, ये इन महापुरुष में कुछ दम है या इनको सुनना चाहिए मुझे। फिर मुझे इतना इंटरेस्ट आता गया, मैंने इनके सारे वीडियो सुन डाले। मुझे लगा इनकी बातों में सारी बातें सही कह रहे हैं ये। अ, फिर इन्होंने वेद विज्ञान आलोक भी तब तक पब्लिश कर दिया था, तो मैंने ये इसकी मंगाया कॉपी, ऑर्डर दिया और फिर मैंने उसके अंदर पढ़ना स्टार्ट किया, क्योंकि मेरा सब्जेक्ट भी हाई एनर्जी फिजिक्स और इलेक्ट्रॉन फोटोन शास्त्रीय विज्ञान रह चुका है एमएससी में। तब मैंने कहा कि फोटोन, इन्होंने कहा कि अभी और विशाल आर्या भाई ने बताया कि वो फोटोन भी बहुत सारा मिलके बने हैं, उसके अंदर भी प्राण रश्मियाँ दूसरे बहुत इंटरनल स्ट्रक्चर है। लेकिन हम बहुत बड़े बड़े साइंटिस्ट हैं और फोटोन को भी हम एलिमेंट्री पार्टिकल मानते हैं अभी भी कि उसके अंदर कुछ नहीं है, वो खाली सन आ रहा है, एक हीट पार्टिकल है, हम गर्मी ले लेते हैं। लेकिन जैसे हमारी सूर्य चिकित्सा थी, ऐसे हमारे प्राण रश्मियाँ कुछ तो है कि हमें इतना वो एनर्जी से भर देता है, कुछ तो है, लेकिन एक कोई ठोस सबूत नहीं मिल रहा था। तो मैंने कुछ वेदों को पढ़ा, लेकिन वो खाली ट्रांसलेशन था, तो कुछ मज़ा नहीं आया कि अरे फिर ये गड़बड़ हो गई। लेकिन जब स्वामी जी का पहली बार मैंने वैदिक विज्ञान पढ़ा तो उसमें जो डीप साइंस थी वो इतने हाई लेवल के साइंस मैंने वेदास में कैसे हो सकती है, लेकिन वो, वो एक कंसिस्टेंसी वे से इन्होंने जो लिखा है कि सारी चीज़ें आप पढ़ें तो समझ में आ जाएगी कैसे सारे रिएक्शन हो रहे हैं। तो जो मैं बता रहा था कि मैकेनिज्म नॉन नहीं है बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस की, और ये तो यही प्रॉब्लम आ रहा है। हम ट्रायल एंड एरर भी कर रहे हैं, और आप साइंटिफिक डिस्कवरी देखेंगे पिछले सौ सालों में तो 60-70 percent trial and error base पे ही हो गई है कि साइंटिस्ट कुछ एक्सपेरिमेंट लगाया, कुछ ज़्यादा पड़ गया, सो गया रात में, दो दिन की छुट्टी हो गई, दो दिन बाद आया तो कुछ और बन गया। फिर वो ऐसे बहुत सारी डिस्कवरीज ऐसी हैं जो एक्सीडेंटल हो गई हैं, लेकिन मैकेनिज्म पता हो हमें कि हो कैसी रही है चीज़ डिटेल में, नैनो स्केल एटॉमिक लेवल पे और उससे भी बिलो, तो हम सारे डिवाइस को पहली बार में ही परफेक्ट बना सकते हैं। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट लगा, और फोटोन का स्पेशली कि इतने डिटेल में उन्होंने ये किया है। तो फिर मैं इनको अभी मैं तीन महीने पहले ही पढ़ना स्टार्ट किया स्वामी जी की बुक को, और बहुत ही इंस्पायरिंग, बहुत ही मुझे लग रहा है कि हाँ अब कुछ सॉल्यूशन निकलेगा वर्ल्ड के प्रॉब्लम्स का। लेकिन ये प्रॉब्लम एक और है कि स्वामी जी तो अकेले हैं, उन्होंने बहुत ही महान काम किया है, ऐतरेय ब्राह्मण को लिखा, अब निरुक्त भाष्य कर रहे हैं, लेकिन ये फिर रेस यहीं ख़त्म हो जाएगी, स्वामी जी की हेल्थ ठीक नहीं रहती, और ये बहुत ही आठ साल उसमें लगाए। अब हमें चाहिए कि हम एक नया कंसेप्ट में लेकर आया हूँ, डुप्लीकेशन ऑफ स्वामी जी। हम बहुत सारे स्वामी जी पैदा करते हैं स्वामी जी के आशीर्वाद से। कुछ लोग वैदिक मैथमेटिक्स पर करें, कुछ ये सांख्य योग और योग दर्शन करें, कुछ और अलग अलग करें, स्वामी जी के दर्शन मार्गदर्शन में वो अलग अलग बता दें हमें, और बहुत सारे स्वामी अग्निहोत्र पैदा हो जाएं। मतलब आप करोगे सौ दो सौ पैदा हो जाएं तो एक साथ ही पैरेलल काम चले और 200-300 ग्रंथों का एकदम पूरा अनुवाद हो जाए और पूरा एकदम एक ये आंदोलन के उसमें आ जाए फॉर्म में। तो मेरा यही आशीर्वाद है कि स्वामी जी इस बारे में हमें आशीर्वाद दें और इस डायरेक्शन में भी थोड़ा सोचें। धन्यवाद।
इंटरेस्टेड बात कही, डुप्लीकेशन ऑफ स्वामी जी। बहुत सी चार, बहुत सारे तत्व ऐसे हैं जो ऑटो डिप्लीशन मोड में होते हैं और मल्टीप्लिकेशन होता जाता है, होता जाता है, होता जाता है। परंतु स्वामी जी का डुप्लीकेशन करने के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रयास और बहुत ज़्यादा संघर्ष की भी आवश्यकता है। इनके जो तप और परिश्रम से प्रभूत ये जो वैदिक रश्मि विज्ञान है, उसको समझने के लिए वस्तुतः डॉक्टर संदीप कुमार जैसे लोग ही चाहिए।
आपने देखा एक व्यक्ति, मतलब आप दंग रह जाएँगे, मैं तो रह गया कम से कम, आपकी भी शायद ये स्थिति हो कि कितने फील्ड में आदमी एक फील्ड पकड़ता है उसमें पूरी जिंदगी लगा देता है, और इन्होंने एक के बाद एक के बाद टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में भी जो कमाल किया है वो हमारे सामने सभी था। हालाँकि इन्होंने ये चिंता भी व्यक्त कर दी, जो कि एक शाश्वत चिंता है, कि टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम अपने शर-, अपने, अ, सुविधाजनक जीवन को सुविधाजनक तो बना रहे हैं, परंतु क्या प्रकृति के, अ, डॉक्टर संदीप ने ये बात उठाई, क्या प्रकृति के साथ इतनी छेड़छाड़ उचित है? फ्लावरिंग की जो आपने बात की, इलेक्ट्रॉन्स के माध्यम से उसको ऐसा कर दिया जाएगा, ऐसा कर दिया जाएगा, कर दिया गया है, परंतु वो अंततोगत्वा टेक्नोलॉजी का मनुष्य के जीवन में कितना स्थान होना चाहिए, ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। मैं एक फूड साइंटिस्ट रहा हूं, जेनेटिक फूड्स को लेकर के एक व्यापक बहस चल रही है। बहुत बड़ा फायदा है आपके अमरूद जो है इतना बड़ा है, वो इतना बड़ा अमरूद हो गया, उसमें से बीज गायब हो गए, आपके दांतों को वो टक्कर मारते थे तो बड़े दर्द होता था और दांत, दांत जो है टूटने का खतरा भी रहता था, परंतु अब ऐसे अमरूद आ गए कि उस अमरूद में आपको कोई खतरा ही नहीं है। ऐसी ऐसी विधियाँ विकसित कर दी गई कि जो 20 दिन में राइपनिंग होती थी वो 12 घंटे में राइपनिंग हो जाए। परंतु इन सब के जो दुष्परिणाम हैं वो भी साथ के साथ आ रहे हैं। आयोडीन को आप देखिए, एक घेंघा रोग होता है, किसी बेल्ट में आयोडीन कम होती है, वहाँ के लिए होती है। इन्होंने पूरे के पूरे जो है हिंदुस्तान में आयोडीन नमक में जो है वो अनिवार्य कर दिया, बिल्कुल जरूरत नहीं है। और जैसे ही आयोडाइजेशन की बात हुई, दो रुपये या एक, एक रुपये किलो का नमक जो है वो पंद्रह बीस रुपए किलो हो गया। तो डॉक्टर संदीप एक बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं, बहुत बड़े टेक्नोलॉजिस्ट हैं, परंतु ये बात उन्होंने उठा करके एक मंच को एक आयाम दिया है कि हम सभी ये सोचें कि तकनीकी विज्ञान हमारे जीवन में कितना प्रवेश करे। और बाद में जो उन्होंने बात कही, मैं उसके लिए साधुवाद देता हूं कि आप लोगों के माध्यम से स्वामी जी के डुप्लीकेशन की बात आती है तो फिर ये बात आती है कि कम से कम सिंगल स्वामी जी जो हमारे पास हैं उनको तो स्थिरता के साथ, पूर्ण दृढ़ता के साथ हम स्थापित करें और उनको खड़ा करें।